जी यहां दोस्तों मैंनती लेंगर भारती खेल जगत में जाना पहचाना नाम है आप सब इनकी चहरे और इनके नाम से वाकिफ होंगे फिशले करीब 15-16 साल से हर बड़े खेल इवेंट में वह भारती स्पोर्ट्स चैनलों का चहरा रही है फिर चाहे 2010 कॉमन वेल्ट गेम्स रहे हो या 2010 फीफा वर्ल कप या 2011 किरिकट वर्ल कप या IPL या इंडियन सूपर लीग अभी मैंती लेकर स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क का हिस्सा है और इसके चैनलों पर भी नज़र आती है कई बार उन्हें अपना कारियर फुटबोल के साथ शुरू किया था लेकिन अभी वे किरिकट मैचों में ही ज़्यादा दिखाई देती हैं और फैंस उनको वही देखना पसंद भी करते हैं खेल की बारेकों को समझने और उन्हें दर्चक तक एंगिस तक एंगिस तरीके से पहुचाने की वज़े से मैंती काफी तारीफे बटोरती हैं साथ ही उनकी खूबसूरती भी उनके शो में चार चांद लगाती है आपको बताने वाले हैं मैंती लेंगर से जुड़ी कुछ पतर कारिता में खदम रखा था शुरू में वहें अमेरिका में काम करती थी लेकिन मैंती अमेरिका में पढ़ाए के दोरान फुटबोल को काफी पसंद किया करती थी क्यूंकि वहाँ पर फुटबोल का बहुत क्रेस था वहें अपने फुटबोल टीम की सदस्य भी थी इसस इसे उन्हें फुटबोल से जुड़े नियम, कानून और उनकी खिलाड़ी के बारे में सब पता चला इसकी मदद से वह फीफा बीच फुटबोल से जुड़ गई और इसकी गैस्ट एंकर बनी इस भूमिका में वह काफी सराय गई, उनके काम को काफी नोटिस भी किया गया बाद में जी स्पोर्ट्स ने उन्हें अपने साथ जोड़ लिया यहां रहते वे उन्होंने कई फुटबोल टूनामेंट्स को बहुत बहतरीन तरीके से कवर किया बाद में मेंन्ती लेंगर ESPN टीम का हिस्सा बनी और यहीं रहते हुए उन्होंने 2010 फीफा वर्ल कप कवर किया इसी साल उन्होंने दिली में हुए कॉमन वेल्स गेम्स जुड़े कारे करमों को भी मेंन्ती ने होस्ट किया फिर वह स्टार इस्पोस्ट टीम का हिस्सा बन गई तब से वह यहीं पर नजर आई 2011, 2015, 2019 का वर्ल कप होस्ट कर चुकी है साथ ही IPL के भी कई सीजन के लिए जाना पहचाना चेहरा है उनके अगर परसनल लाइफ की बात करें तो मेंन्ती लेंगर ने किरिकेटर स्टूर बिनी से शादी की थी स्टूर बिनी से आप सब बाकिफ होंगे, दोनों का एक बेटा भी है इस दोरान कई मैचों में उनका परदर्शन बहुत ही लाजवाब रहा है मैंती के ससूर और स्टुएट के पिता रोजर बिनी भी किर्केटर रहे हैं वे 1983 वर्ल्ड कप जीतने वारी भारती टीम के सदस्ते रहे हैं नेक्स्ट नैनी स्पोर्ट्स की रिपोर्ट